Hello, good morning students. From today we are going to start online class. I hope you are ready for this. Okay. So बच्चों, आज हम आपको आपकी क्लास सिक्स के संस्कृत के व्याकरण पुस्तक से व्याकरण पुस्तक से आपको संधि के बारे में बताएंगे। तो आज हम लोग संधि के बारे में डिस्कस करेंगे बेटा। संधि संधि के बारे में बताने की प्रक्रिया को ही संधि प्रकरण कहते हैं। तो संधि कितने प्रकार की होती है, तो आज हम पढ़ेंगे पाठ तेरह संधि Sanskrit vyakaran का आपके क्लास सिक्स में। सो देखते हैं बेटा, दो निकटवर्ती वर्णों के परस्पर मेल से जो परिवर्तन होता है वह संधि कहलाता है। ओके, सो ये देखते हैं बेटा, दो निकटवर्ती वर्णों के परस्पर मेल से जो परिवर्तन होता है वह संधि कहलाता है। मतलब कि दो वर्णों के जोड़ के अगर हम कोई एक नया शब्द बनाते हैं तो उसे ही संधि कहते हैं। कैसे? जैसे हिमालय, हिमालय में हिम व आलय, जैसे बेटा हिम धन आलय, हिम और आलय मिल के क्या बनाता है? हिमालय। तो देखिए अब इसमें हमारा स्वर कैसे चेंज होता है। पदों के दो अत्यंत निकटवर्ती अ आ का मेल होकर, यानी प्रथम पद में हिम अ, म के लास्ट में देखिए हिम म, हिम अ आ रहा है, और सेकंड जो आ है ये सेकंड पद के फर्स्ट में है आ। तो म का अ और आ दोनों मिलके क्या बनते हैं? आ, यानी अ और अ मिलके आ बनते हैं, अ और आ मिलके आ बनते हैं। तो इस प्रकार से आ हो जाता है। तो जुड़े हुए दो वर्णों को पृथक पृथक करना, अब संधि ये हो गया बेटा यहाँ तक। अब इन्हीं शब्दों को अगर हम अलग करते हैं तो उसी को क्या कहते हैं? संधि विच्छेद। जैसे हिम धन आलय मिलके हिमालय अगर बना तो यह संधि हो गया, और हिमालय को अगर हमने अलग अलग किया तो संधि विच्छेद हो गया। ठीक है, जैसे नरोत्तम को देखिए, नर धन उत्तम, नर धन उत्तम या नर धन उत्तम, तो इसको अलग अलग कर दिया तो यह संधि विच्छेद, इसका हो जाएगा हिम धनालय वहीं। तो अब हम देखेंगे एग्जाम्पल देख लिया बेटा। अब हम देखेंगे कि संधि कितने प्रकार के होते हैं। ओके, तो बेटा संधि विच्छेद में देखेंगे कि संधि कितने प्रकार के होते हैं। संधियां तीन प्रकार की होती हैं, संधि के भेद संधियां तीन प्रकार की होती हैं। तो प्रथम हम स्टार्ट किससे करते हैं? स्वर संधि से। दूसरा होता है व्यंजन संधि और तीसरा होता है विसर्ग संधि। स्वर्ग संधि आप लोग जैसे इंग्लिश में जैसे ए ई आई ओ यू होता है, वैसे अ आ इ ई ये स्वर संधि में आएगा, और अच संधि इसी को अच संधि कहते हैं। ठीक है, तो अब देखिए व्यंजन, व्यंजन संधि क से लेके ज्ञ तक के बीच में व्यंजन संधि आती है, यानी जो क से ज्ञ तक के अक्षर स्टार्ट होते हैं वो व्यंजन संधि से। इसको हल संधि भी कहते हैं, हलंत कैसे। अब विसर्ग संधि होता है बेटा जो ये वाला है, न, इसको जब आएगा तो हम पढ़ेंगे। तो हम अभी देखेंगे संधि तीन प्रकार के होते हैं। पहला है आते देखते हैं स्वर संधि। दो स्वरों के मेल से जो परिवर्तन होता है वह स्वर संधि कहलाता है। यानी इसमें जैसे हिम धन आलय, तो अ अ अ और आया था तो स्वर स्वर, तो इसमें स्वर स्वर मिलते हैं बेटा। तो दो स्वरों के मेल से जो नया परिवर्तन, नया शब्द बनता है उसे ही हम स्वर संधि कहते हैं। इसमें दोनों पदों में, मैंने बताया पहले ही हिमालय में दोनों पदों में स्वरों की संधि होती है। जैसे भानु धन उदय, तो भानु, देखिए इसमें भानु में न में उ की मात्रा लगा है, छोटा उ, और उदय भी छोटा उ है, तो यानी ये वाला उ और ये उ दोनों मिलके क्या बना, बड़ा उ, तो यानी भानुदय। तो यहाँ पे छोटा उ छोटा उ मिलके बड़ा उ, तो इतना याद रखिएगा बेटा, हमेशा छोटा छोटा मिलके क्या बनता है, बड़ा, यानी छोटा अ अ मिलके आ, अ आ मिलके आ, छोटा उ छोटा उ मिलके बड़ा उ, छोटा उ बड़ा उ मिलके बड़ा उ, तो इसी तरीके उसे ई में भी है। अब स्वर संधि के भेद देखते हैं। तो अब हम स्वर संधि के, क्योंकि अच संधि हमने देखा है, तब हम देखेंगे स्वर संधि बेटा कितने प्रकार के होते हैं। स्वर संधि मुख्य रूप से इसमें देखते हैं। तो पहला हम देखते हैं बेटा दीर्घ संधि। दीर्घ नाम से ही दी बड़ा दिख रहा है, तो जब दो सवर्ण स्वर मिलकर दीर्घ बन जाते हैं वह दीर्घ संधि बनते हैं, यानी समान, समान स, देखिए एक ही में है ना, अ अ अ आ, तो ये सब एक ही स्वर में आएंगे, यानी कि समान, जैसे ई ई समान है। अब हम बड़ी छोटी को भूल जाते हैं, बस इतना याद रखते हैं कि क्या है। तो अ अ मिलके आ, देखिए अ और आ मिलके आ, आ और अ मिलके आ, आ और आ मिलके आ, यानी सब में क्या रहेगा, आ ही रहेगा। ओके, चाहे वो अ को आ को, अ को अ से मिलाओ चाहे आ को, तो हर जगह आ। इसी प्रकार से ई में भी, तो देखिए एक धन अक्षर, एक में भी एक अक्षर, तो अ मिलके क्या बने, एकाक्षर। हिम धन अंशु, यानी अ और अ मिलके क्या बने, आ। हिम धनालय, यहाँ मैंने पहले ही ऊपर ही देख लिया। रत्न आकर, अ और आ मिलके रत्नाकर। विद्या धन अ थी, तो विद्यार्थी, एक में मिला लिया। इसी प्रकार से बेटा हम दयानंद, शिक्षा, आलय, इन सब का देखेंगे। अब आते हैं ई पे, तो ये देखिए ये इसमें क्या है, छोटा ई और छोटा ई मिलके बड़ा ई, छोटा ई बड़ा ई मिलके बड़ा ई, तो इसी में भी इसमें वही है। और बेटा इतना ध्यान रखते हैं कि जब भी हम संधि मिलाते हैं तो हमेशा हमारा संधि करते समय बड़ी ई होता है, ध्यान दीजिएगा ये वाला, ये नहीं कि ये मिलाते हैं तो कुछ बच्चे ऐसे कर देते हैं, तो ठीक है। तो रवि देखिए छोटी ई है और इंद्र छोटी ई, दोनों मिलके क्या बना, रविंद्र, बड़ी ई हो गया ना ब में, यानी दाएं तरफ लेफ्ट साइड में जो होता है बाएं राइट और राइट साइड में यानी बड़ा और लेफ्ट साइड में छोटा, ठीक है।
तो जैसे हम दाएँ हाथ से ज़्यादा काम करते हैं तो बड़ा ज़्यादा यूज होता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से अब छोटा ही बड़ा ही देखिए, मुनि और ईश्वर, बड़ा ही आ गया और यहाँ छोटा ही, तो यहाँ बन के क्या बना? मुनीश्वर बड़ा है। पर धन छोटा ई पर री में है और ई में इच्छा में बड़ी, तो दोनों मिलकर क्या बन गया? परीक्षा। अब र का जो ये छोटा वाला है ये इधर आ गया, परीक्षा, ठीक है बेटा। तो आइए नेक्स्ट देखते हैं। ठीक इसी प्रकार से यहाँ भी है, बड़ी और बड़ी और छोटी मिलके बड़ी, नदी धन यू यानी बड़ी और छोटी मिलके नदी, यहाँ भी बड़ी और बड़ी, यहाँ अब ऊ में आते हैं। तो इसी प्रकार से ये है बेटा। अब इन ऊ में देखिए तो छोटा ऊ, इंदु में छोटा ऊ यानी ये वाला छोटा जो बाहर की तरफ खुला रहे ये क्या है? बड़ा, और जो अंदर की तरफ जाए वो छोटा। तो इंदु और उदय में छोटा छोटा मिलके क्या बने? इंदुदय, यानी बड़ा ऊ लग गया। गुरु और उपदेश में यहाँ भी छोटा छोटा मिलके क्या बना? गुरु, बड़ा बन गया, ठीक है। तो इसी प्रकार से देखते हैं बेटा, देखिए ये वाला र और ये वाला र दोनों में अंतर देखिएगा बेटा कि छोटा और बड़ा क्या है। इसमें केवल ऐसे जोड़ दिया है और इसमें ऐसे किया है र में। इसी प्रकार से विधु और ऊर्ध्वम तब विधुर्ध्वम, बधुधन उत्सव तो बधुत्सव, बधु उ बड़ा उ और छोटा उ मिलके क्या बना? बड़ा उ। इसी प्रकार से उ और ऋषि में अब आइए, तो अब हम ऋषि में आते हैं तो ठीक उसी प्रकार से जैसे है कर्त धन रिजु, तो कर्त यानी री और री मिलके क्या बनता है? बड़ा री। देखिए बेटा कैसे लिखा है ये, ये देखिए, ठीक है। तो देखिए कर्त धन रिजु मिलके कर्तिजु, यानी री जो है वो आएगा ही, यहाँ वाला उन्नवा र यहाँ या रेप जिस जिसको कहते हैं, ठीक है। मातृ धन ऋणम मातृणम, मातृ, अब मातृणम, मातृणम यानी मातृ ये आ जा रहा है इसी में, अब णम मातृणम, ठीक है। दूसरा हम देखते हैं यण संधि, नेक्स्ट गुण संधि, सॉरी बेटा, तो गुण संधि में देखते हैं गुण, गुण बता रहा है कैसे। यदि यहाँ स्वर यानी समान समान थे, अब यहाँ देखिए समान नहीं रहेंगे, यहाँ अ को ई से मिलाएगा, ई को ओ से मिलाएगा, ए को मिलाएगा, ऐसे। यदि अ या आ के उपरांत यानी अ या आ के बाद छोटी या बड़ी ई हो तो दोनों के स्थान पर गुण संधि होकर क्या हो जाता है? ए। जैसे अ और ई मिलके अ आ रहा है ना, अ ई, अ ई को जोड़िए अ आ या ई, तो ये आ जा रहा है। तो इसी प्रकार से और अ या आ के उपरांत छोटा उ तो आओ औ आ रहा है ना, तो जिसमें ओ हो जाता है, यानी अ या आ के, अ या आ के बाद अगर छोटा या बड़ी ई आए तो दोनों मिलके क्या बन जाते हैं? ए।
और अ या आ के बाद छोटा उ या बड़ा हुआ है तो क्या बन जाते हैं? ओ। अ या ओ बन जाते हैं। और अ या आ के उपरांत ऋषि वाला री आए तो अर हो जाता है, ठीक है। तथा अ या आ के उपरांत री हो तो अल हो जाता है, यानी अ या आ के उपरांत अगर री हो, री तो क्या बन जाएगा? अल, ठीक है। देखिए आय और ई, आया ई के बाद ए हो, यानी अ और ई मिलके ए बने। यहाँ पहले ही बताया कि अ और ई मिलके क्या बने? ए बने। नरेंद्र, देखिए नरेंद्र, ठीक है, अ या ई मिलके यहाँ भी ए बना। गणेश, यानी गण धन इस मिलके क्या बना? ए बन गया, ठीक है। इसी प्रकार से यथाइष्ट में यथेष्ट या धन ई यथेष्ट, यानी आय और ई ए बन गए, आय और बड़ी ई ए, तो यहाँ पे ये बनते हैं, ठीक है। अब देखिए अ उ ओ औ औ बन रहा है ना, औ औ, तो पर धन उपकार मिलके परोपकार, यानी अ और उ मिलके ओ। तो आप जो बोलोगे तो खुद समझ में आ जाएगा, औ औ आ रहा है ना। इसी प्रकार कृष्ण उरु कृष्ण उश्रु, ठीक है बेटा। सो बेटा स्टार्ट करते हैं अब यहाँ से देखिए, तो गुण संधि में ही आ और उ मिलके क्या बने? औ, आओ आओ, यहाँ भी ओ निकल रहा है, ठीक है। तो याद रखिएगा कि न डबल ए लगेगा न औ लगेगा, ठीक है, ये नहीं, तो ये हमको नहीं करना है, हमको क्या करना है? ए और ओ। यहाँ जैसे दया और बड़ा उ, तो क्या मिल जाएगा? दयोर्मी, ठीक है। महाधन ऊर्जा, महोर्जा, सप्त, अब देखिए महाधन उत्सव, आ और उ मिलके क्या बने? ओ, महोत्सव, ठीक है। अब यहाँ पे अ और री बन के तो सप्त धन री, देखिए सप्तर्षि, सप्त तो लिखेंगे ही, लेकिन री के स्थान पे क्या हो जाएगा? और हो जाएगा, यानी अलग। देखिए सप्तर्षि, और आ रहा है ना सप्तर्षि, तो ऋषि हटके ये हो जाएगा और यहाँ पे क्या लग जाएगा? ये वाला, ठीक है। राजा धन ऋषि राजर्षि। अब अ और अल का देखते हैं बेटा, अ और अल, री, अ और री मिलके क्या बनता है? जैसे त व अ आ रहा है ना अल ऋकार, तो क्या हो जाएगा? तवलकार, तवलकार, तव तो रहेगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा? आधा ल और का, तवलकार, क्योंकि एक में जोड़ेंगे। ममलकार, माला, माला और लिकार, मालालकार, ठीक है, तो आधा ल हो जाएगा ना। अब आते हैं हम वृद्धि संधि में बेटा, वृद्धि संधि देखते हैं। चलिए वृद्धि संधि, वृद्धि संधि में यदि पूर्वापदांत यानी पूर्व पद के बाद अ या आ के बाद, देखिए अ या आ के बाद यदि ए या बड़ा ए यानी ए या ए हो, ए या ए हो तो दोनों का ए और अ या आ के उपरांत ओ या अ हो तो दोनों का अ हो जाता है। अब यहाँ पे हमने अभी क्या पढ़ा था? ए और ओ। अब हम क्या पढ़ेंगे? अ और औ।
तो देखिए अ या आ के बाद यदि ए या ए आ जाए, वहाँ पे जबकि ऐसा नहीं था, वहाँ पे ए था, अ और ई मिलके, ठीक है। अब यहाँ अ या आ के बाद अगर ये ए आ जाए, अ या के बाद, तो अ और ए मिलके क्या बनते हैं, बड़ा ये। तो हमने पहले ही बताया कि अगर ये इस सीक्वेंस आते हैं तो बड़ा ही बनेगा, ठीक है। तो आए आए आए, देखिए बड़ा, तव और धन एव मिलके क्या बना, तव एव, ठीक है। एक धन एक स, एक एक स, तो एक एक स, ए जो है ये बड़ी ए की मात्रा लग जाएगी, बड़ी ए की, ठीक है। सदा धन एव सदैव, ठीक है बेटा। तथा धन एव तथैव, मत धन ऐक्यम मतैक्यम, ए ए मिलके अ और ए मिलके क्या बन गए, अ और ए मिलके क्या बन गए, ऐ, ठीक है, ठीक है। फिर इसका महा आ और ऐश्वर्यम, यानी आ और ए मिलके क्या बन गए, ए, ठीक है, यानी ऐ। तो इसी प्रकार से ये सारे शब्द एक दूसरे को बना रहे हैं। जैसे धर्म धन औत्सुक्यम, औत्सुक्यम तो धर्म औत्सुक्यम, ठीक है। महाधन औदार्यम तो महोदर्यम, तो महा और अ मिलके क्या बन गया, औ बन गया, यानी औ रहेगा, अगर बड़ा है तो औ रहेगा, जोड़ दीजिए, औ जो है छिप जाएगा, ह का आ हट के मात्रा लग जाएगा, ठीक है बेटा। तो इसी प्रकार से यहाँ भी है, ये आ और औ मिलके औ बनता है। तो इसी प्रकार से आपका ये संधि जो था बेटा, इसके नेक्स्ट का पार्ट हम आपके नेक्स्ट वीडियो में देंगे। Okay, thank you.